Hi everyone, first of all good evening to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। JKSSB की तरफ से जो इंपॉर्टेंट अपडेट आई है उसी के बारे में आज हम वीडियो में बात करेंगे। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए नोटिफिकेशन नंबर फर्स्ट ऑफ 2020 की। तो मैं आपको बता दूं आज अगेन अपडेट जो आई है JKSSB की तरफ से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं यहाँ पे document verification of candidate under person with disabilities P W D for post of class fourth. और ये आपको दे बता दूं, ये आपको मैंने बहुत बार वीडियो में बताया, ये आपको डिविजनल डिस्ट्रिक्ट और आपको यूटी कैडर की पोस्टें देखने को मिलेगी। तो जहाँ पे फर्स्ट ऑफ 2020 की एक नोटिफिकेशन थी पिछले साल की, जो क्लास फोर्थ का जो है आज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक और नोटिस निकाला गया है। तो मैं आपको बता दूं जहाँ पे इस नोटिस इस नोटिफिकेशन के माध्यम से जहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ, जहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ और for post of class fourth. तो जहाँ पे आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन नंबर फर्स्ट ऑफ 2020 है। उन सभी कैंडिडेट्स के लिए न्यूज़ है, मैं आपको बता दूं जिनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 27 और 28 को होनी थी और 27 और 28 की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है किन्हीं कारणों से वो वहाँ पे नहीं पहुँच सके। तो अगेन JKSSB ने आपको एक फाइनल अपॉर्चुनिटी देते हुए जहाँ से एक और बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट को एक्सटेंड कर दिया है। यानी कि आप इसके अलावा आपको ये डेट तो इसकी हो गई है, मगर आप नेक्स्ट जो आपको डेट मिलेगी वो thirty and thirty first of December देखने को मिलेगी। और मैं आपको बता दूं टेन थर्टी इसका शार्प टाइम रहेगा। इसके बाद आ, कोई भी पर्सन जो है क्लेम नहीं कर सकता। तो अगेन JKSSB ने डेट को एक्सटेंड करते हुए उन कैंडिडेट्स को बुलाया है जो कैंडिडेट की कारणवश से वहाँ पे नहीं पहुँच सके, क्योंकि कई रीजनों से वहाँ पे नहीं पहुँच सके। सो अगेन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट JKSSB के द्वारा अनाउंस कर दी गई है। तो आप देख सकते हैं बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो कि पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और मैं आपको बता दूं फर्स्ट ऑफ 2020 यानी कि क्लास फोर्थ की जी पोस्टें हैं। तो ये थी आज की अपडेट। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.